नमस्ते दोस्तों आज मैं अपने पुस्तक औरत के तस्विर से एक कविता आप सब लोगे लाई हूँ इसका सिश्चक है निम्न विचारधारा लांचन लगाना जैसे एक आमसी बात हो गई नारी की दुनिया वहीं पर फिर से कटगरे में आकर खड़ी हो गई ताना शाही के राज में कैदी तानाओं की वो हो गई संसार के निर्मात्री आज रुस्वाय को फिर से अंग लगा गई पोशाक परिधानों की बात करे ये जमाना हर जाही विश्य सुन्दरी का रचना स्वैंग पुर्स से ही आरम थी है वोई नर के अंग लगे तो अर्धनारी कहलाई मान सम्मान की रक्षा करता पुरुस नहीं तो ये वचन है खाई उत्थान पतन का सोच लिए संसार में हाहा कार बचाई जब कोई औरत को कोई पुरुष ने बेवज़ लांचन नहें लगाए फिर भी सहती जाए सारे ताने परेकर करताना शाही सरवंग शहा धरीत्री के जैसे मस्त मगन होकर वो फिर से हे लहराई लांचन अपमान बाते सुनना जैसे हो उसकी रुबाई संसकार के संसार के इसको संसकार से कभी भी न उसे मिली रुखाई सहती जा तो सहती जा ये दुनिया ने नारा लगाई सहती जा तो सहती जा दुनिया ने ये नारा लगाई क्यूं कब तक किस हद तक क्यूं कब तक किस हद तक ये जवाब ना दे पाया कोई भाई आसान है लांचन लगाना आसान है लांचन लगाना मिटाना उसको ना किसी से हो पाए पुरुष प्रदान समाज में हमारी नारी को ये दिन्हे दिखलाएं जीने दो और खुद जीओ ये है नारी ने नारा लगाएं कि ये दुहाई उसकी आवाज किसी के कानों तक न आज तक पहुँच पाई कि ये दुहाई उसकी आवाज किसी के कानों तक न आज तक पहुँच पाई सदियों से ये रीत बराबर है संसार में नित चलियाई दुनिया के सारे रस्म निभाए नारी चककी है बस यही सच्चाई पुरुष प्रधान समाज में नारी की सम्मान की है ये लड़ाई बस ये है चोटी सी लड़ाई, विजय इनी है ये, सदियों से उसकी उधारण वो खुद है बन पाई लांचन अत्याचार सब कुछ सहकर वो माता बन पाई सहनशीलता की मूरत वो संसार में है सदा कहलाई निम नविचार धारा की यही है अब असली सच्चाई नारी का सम्मान ना हो जहाँ नारी का सम्मान ना हो जहाँ वहाँ पर बस कयामत है आई, धन्यवाद